जय हिंद, नमस्कार, आदाब, वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल। सब खैरियत, उम्मीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होंगे। मैं अभिषेक कुमार अपने इस ब्लॉग वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम लोग घूमने वाले हैं War Memorial. ये जो आप फ्लैग देख रहे हैं ये हमारे फोर्सेस, तीनों फोर्सेस के हैं और उसके साथ साथ हमारा प्यारा तिरंगा भी है। War Memorial बहुत ही प्यारा डिजाइन किया गया है। ये घास की पत्तियां हैं, देख रहे हैं ना, ब्यूटीफुल, मतलब ऐसे उसका कोटिंग किया गया है, बहुत ही अमेजिंग तरीके से लिखा गया है। बहुत ही प्यारा स्थल है, आप आइए कभी घूमिए। और War Memorial नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पे हमें ऐसे चीज़ देखने को मिलेंगे। जी हाँ, ये है टैंक, इसका नाम है विजयंता टैंक। ये नोटिस बोर्ड पे आप इसको देख सकते हैं, इसके बारे में पूरा डिटेल दिया गया है। विजयंता, जिसका मतलब ही होता है विजयी, विक्ट्री। बहुत ही खूबसूरत है, आप कभी आइए घूमिए। अगर आप ही सोचिए कि आपके सामने से टैंक गुजर जाए तो क्या ही कहना। और ये फाइटर प्लेन भाई साहब, बहुत ही बहुत ही अमेजिंग। गेस कीजिए इसका नाम क्या होगा। कुछ लोग सही गेस कर रहे हैं, शायद मिग। हाँ जी हाँ, मिग। लेकिन मिग कौन सा, 21? जी नहीं, ये बहुत पुराना है, लेकिन ये इसका नाम है मिग 27। मिग 27 यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसका नाम लिखा गया है नोटिस बोर्ड पे, आपको हम दिखाएंगे। बाकी इसका स्ट्रक्चर देखिए। ये फाइटर प्लेन अब रिटायर्ड हो चुका है, इसलिए यहाँ पर रखा गया है, लेकिन अभी इसमें इंजन नहीं है, इसके अंदर के पार्ट्स नहीं है, इसका केवल बाहर का बॉडी है। और यहाँ पे आप एयरफोर्स के लोगो देख सकते हैं। इस नोटिस बोर्ड पे देखिए मिग 27, इसके बारे में पूरा डिटेल दिया गया है। बहादुर, भाई साहब क्या गजब का नाम है, सैल्यूट है भाई। बहुत ही खूबसूरत है जगह और बहुत खूबसूरत ये प्लेन भी है और बहुत खूबसूरत हमारा देश भी है। आप आइए कभी घूमिए, अगर आपके पास समय है तो आप देखिए, मैं कहूँगा कि आप घूमिए, एक्सप्लोर कीजिए, ताकि आप कुछ नए चीज़ सीखेंगे। यह स्थान दिगल पोखरी में ही है, जहां हम लोग बोटिंग कर रहे थे, आसाम के दिगल पोखरी में। War Memorial जितने भी फ्रीडम फाइटर हैं, जितने भी वार हुए हैं, उन सभी को याद दिलाता है। चलिए नीचे जाकर देखते हैं और क्या-क्या है, चलते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा म्यूजियम भी है, उसको हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। यहाँ पे अभी देखते हैं War Memorial को और कुछ नया सीखते हैं और एंजॉय करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेडल्स है। मुझे इनके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं है, मुझे डिटेल में पता नहीं है, लेकिन जैसे भी है जो भी है ज़बरदस्त है भैया। आप इसका नाम क्या है, कौन-कौन से मेडल है, परमवीर चक्र है, क्या है, मुझे पता नहीं है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत था, बहुत ही खूबसूरत है। आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पे जो सीनरी दिखाया गया है, दृश्य दिखाया गया है, ये कुछ कुछ इम्पोर्टेंट दिवस के दिखाए गए हैं। हमारे बीते हुए कल को याद हम भूल ना जाए, उन सभी को दिखाया गया है। ये देखते हैं हम लोग, ये कब का सीन है, यहाँ पे नोटिस कारगिल वार, वो भाई उन्नीस सौ निन्यानवे का कारगिल वार। और ये है हमारे अटैक ऑन कराची, वाह। और ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर और इंडो पाकिस्तान वार के समय का है। बहुत ही बहुत ही अमेजिंग। आप अगर ध्यान से देखिएगा तो बहुत कुछ चीज़ है सीखने के लिए।
अगर आप हिस्ट्री में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप एक बार ज़रूर घूमिए। इसमें पूरा डिटेल में बताया गया है कब का है, किस चीज़ का है, क्या हुआ था, ये सब एक पिक्चराइज तरीके से देख सकते हैं। बहुत ही बहुत ही बेहद खूबसूरत है। ऐसा लग रहा है कि झांक रहे हैं लोग, मतलब ऐसा पिक्चराइज किया गया है, बहुत ही खूबसूरत है। ये आपने सोचा ये सब क्यों बनाया है? ये सब इसलिए बनाया गया है ताकि हम लोग अपने फ्रीडम फाइटर्स को, अपने पूर्वज को ना भूलें। अब हम बहुत लोग हैं जो भूल जाते हैं, कुछ लोग तो कहते हैं कि आज़ादी 2014 में मिली है। खैर उन अब क्या बोले उनको, क्या बोले मतलब, लेकिन जो भी है आप एक बार घूमिए। आप किसी भी अंधभक्तों पे विश्वास ना कीजिए, फैक्ट पे विश्वास कीजिए। ये देखते हैं प्लीजेंट रिवोल्ट है, ये किसान द्वारा जो रिवोल्ट किया गया था अंग्रेज़ों द्वारा, अंग्रेज़ों के खिलाफ, उस समय का ये पिक्चर दिखाया गया है आपके सामने, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ये देखिए यहाँ के एक आसाम के बहुत ही योद्धा है, बहादुर योद्धा, इनके बारे में आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, इनका नाम आप नोटिस बोर्ड पे देखिए, शंभुधान फोंगलो। भाई ये मेरा भाई बता रहा था, बहुत ही ग्रेट योद्धा थे। आप इनके बारे में आप जाकर सर्च कर सकते हैं कहीं भी, यूट्यूब पे या गूगल पे कहीं भी, भी देखिए, मैं भी देखने वाला हूँ। बहुत ही महान थे भैया। और ये क्विट इंडिया मूवमेंट भाई साहब, आसाम में क्या चल रहा था उस समय, क्विट इंडिया के दौरान क्या चल रहा था, उस समय कोई चित्रण दिखाया गया। ऐसे ही बहुत सारे हिस्टोरिकल चीज़ों को दिखाई गई है। आगे बढ़ते हैं, फिलहाल हम लोग देखते हैं War Memorial को जो इनग्रेट की थी आसाम के सीएम का यहाँ पे नाम लिखा गया है। और ये है अमर जवान शहीद स्थल। सबसे पहले सैल्यूट। उस समय जितने भी फ्रीडम फाइटर्स हमारे शहीद हुए थे उनके लिए ये श्रद्धांजलि अर्पित है। और यहाँ पे ये दिव्य ज्योति जल रहा है, ये हमेशा जलता रहता है, कभी बुझता नहीं है। ये आसामी में लिखा गया है अमर जवान, आप इधर हिंदी में इंग्लिश में देख सकते हैं। बहुत ही ये एक परंपरा है, राइफल को नीचे कर कर टोपी लटकाना, एक श्रद्धांजलि देना एक परंपरा है। अब आप इस कला को देखिए, देख रहे हो ना विनोद, कैसे एक नाव पे टैंक और केवल तीर धनुष से दुश्मनों का सामना किया जा रहा है भैया। बहुत बहुत मतलब कितने बहादुर होंगे सोचिए। इन सबको देख के केवल या पढ़ के केवल एक ही चीज़ आता है, रिस्पेक्ट, केवल रिस्पेक्ट भैया। Salute to him, salute to them, all of them यार। बहुत बहुत मतलब गजब का। ऐसे ही नहीं बोलते हैं लोग कि मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती। आप इनके बारे में देख सकते हैं, बैटल ऑफ सराय घाट। ओहो, ये बैटल ऑफ सराय घाट, सराय घाट का युद्ध का चित्रण दिखाया गया है, उस समय का ये दृश्य है। भैया मैं तो यही चाहूँगा कि ऐसे हिस्टोरिकल प्लेसेज हर स्टेट में होनी चाहिए, ताकि वहाँ की अभी की जो जनरेशन चल रही है सब लोग अपने फ्रीडम फाइटर्स को, अपने पूर्वज के बारे में जानें। बहुत बहुत खूबसूरत है और बहुत ही सिखाती है ये चीज़ें। बस ये सब देख के मुझे केवल एक गाना याद आ रहा है, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। खैर हम सभी को अपने फ्रीडम फाइटर से कुछ सीखते रहना चाहिए। बाकी इस वीडियो के साथ आपको क्या करना है आपको पता है। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।